section में मैं राकेश रंजन आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आ, फिर से कंटिन्यू हम कर रहे हैं। C C H S L paper का पोस्टपोन हो गया तो उसके बाद इधर कर रहे हैं। उससे पहले आ, ये था कि बच्चे जितने सारे जो पेपर देने जा रहे हैं तो वो अपना सेल्फ स्टडी करें, ज़्यादा बेहतर था। बट जो भी पेपर हुए इतने दिनों में उनसे ये पता लगा कि अभी तक मैंने कुल पंद्रह करवाए थे। पंद्रह के करीब में मैंने अभी तक वीडियो का जो VOCAB का वीडियो करवाया था। सेट का तो Solution पॉसिबल हो पा नहीं हो नहीं पा रहा, नहीं तो कंप्लीट सेट का Solution भी देने का सोच रखे हैं। बट देखिए हो पाता है तो कर पाते हैं, उसके लिए बोर्ड चाहिए प्रॉपर, प्रॉपर लाइट चाहिए, तो वो थोड़ा सा इशू है। और अक, अकेले में हो नहीं पाएगा वीडियो कैमरा रिकॉर्ड करना फिर पॉज करना, तो अभी फ़िलहाल नहीं हो रहा। बट ये आपको पॉजिटिव बता रहा हूँ मैं कि पंद्रह वीडियो बनाए जिसमें जितने भी पूछे गए हैं अभी तक के वर्ड, सारे वर्ड मैंने करवाए हुए थे, सारे वर्ड करवाए थे, इवन ग्रामर भी सारे करवाए गए थे। और जो आपका SPEED PATHSALA में चल रहा है, SPEED PATHSALA में जो सेट चल रहा है, जो क्विज चल रहा है, वो कहीं भी आप मंथली हज़ार बारह सौ रुपया पे करके भी करें ना तो उससे बेहतर चल रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट। ये लोग, मैं नहीं, लोग लोग जो पेपर दे के आए, जो लोग जुड़े हैं, जो कंटिन्यू हैं, जिनको फ़ायदा हुआ है, वो बोलते हैं। अच्छा लगता है, कॉन्फिडेंस आता है मुझे, कॉन्फिडेंस उनके बातों से कॉन्फिडेंस आया तो आज के साथ आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। हाँ तो देखते हैं वर्ड आज के कौन से कौन से वर्ड हैं। अभी तो ये कोई इसमें कोई नया वर्ड है नहीं, जो करवाया गया उसी से कुछ वर्ड हैं, तो फिर भी करते हैं हम। पहला वर्ड है आपको डिक्लाइन। डिक्लाइन का मतलब क्या होता है? डिक्लाइन का मतलब होता है पतन होना, ह्रास होना, ठीक है, आ, या किसी के रिक्वेस्ट के, किसी के प्रपोजल को अस्वीकार कर देना, वो होता है दो। देखिए पहला एक्सप्लेनेशन है to become weaker, to become weaker, smaller और लेस गुड, कमज़ोर होना, छोटा होना या कम अच्छा होना, क्या कहलाता है? डिक्लाइन कहलाता है। पतन होना या ह्रास होना। साइन हो क्या? डिक्रीज, रिड्यूस या लेसन, ठीक है। L E double S E N. एक वर्ड था आपको lesson, L A double S O N. Lasso का मतलब होता है, लैसो एक तरह की रस्सी होती है जिससे किसी को बांधना, वो लैसोन होता है, ठीक है। और एक तो लेसन होता है L E double S O N, और लेसन का मतलब क्या होता है? पार्ट होता है। तो ये तीनों को इसके साथ में आप लिख लेंगे। लैसो है वो बट SSC के पहले सेटों में पूछा गया, ठीक है। अब जो दूसरा अर्थ है टू रिफ्यूज यूजुअली पोलाइटली, विनम्रता के साथ आविष्कार कर, अस्वीकार कर देना। जैसे आ, कोई व्यक्ति आपको शादी पार्टी में बुला रहा है, आप उसको कहें कि देख भाई ना आप आ सकते हैं, विनम्रता के साथ मना कर रहे हैं, तो वो क्या है? डिक्लाइन कर रहे हैं, ठीक है। साइन क्या होगा? टर्न डाउन होगा, रिजेक्ट होगा, रिफ्यूज होगा, रिबफ होगा, अस्पर होगा, डिसडैन होगा, नम्रता से अस्वीकार कर देना। एक वर्ड होता है refute, R E F U T E, R E F U T E, और रिफ्यूट का मतलब होता है खंडन करना, ठीक है। रिफ्यूट का मतलब क्या होता है? खंडन करना, तो उसको भी ध्यान रखेंगे। चलिए अगला वर्ड है डिस्कार्ड और डिसरिगार्ड। कंफ्यूज करता है आपको डिस्कार्ड और डिसरिगार्ड, कई दफ़ा ये स्पेल टेस्ट में भी आता है, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। डिस्कार्ड देखिए वर्ब है, मतलब क्या होता है? To throw something away because it is not useful, यानी किसी चीज़ को बाहर फेंक देना क्योंकि हम मानते हैं कि वो अब क्या है, उपयोगी ना है। तो साइनो क्या होगा? गेट रिड ऑफ या थ्रो अवे, बेकार समझकर फेंक देना, ठीक है। और डिसरिगार्ड का मतलब क्या होता है? To fact of showing no care और रिस्पेक्ट फॉर समथिंग, यानी किसी चीज़ की परवाह ना करना क्या कहलाता है? रिगार्ड, डिसरिगार्ड। रिगार्ड का मतलब क्या होता है? रिगार्ड का मतलब होता है सम्मान देना, अटेंशन देना। रिगार्ड का मतलब क्या होता है? सम्मान देना, अटेंशन देना। तो डिसरिगार्ड हो गया, यानी क्या करना, किसी को सम्मान ना देना, किसी की परवाह ना करना, तो डिसरिगार्ड है। साइनो क्या होगा इसका? इग्नोर होगा, नेग्लेक्ट होगा, इन अटेंशन होगा, मतलब किसी को अटेंशन ना देना, ठीक है। समझ गए होंगे डिस्कार्ड और डिसरिगार्ड। चलिए उसके बाद था सस्पेंड। सस्पेंड का मतलब दो है, वर्ब है, दो अर्थ है। पहला तो है to hang something from something else, यानी किसी चीज से किसी चीज को लटकाना, किसी चीज से किसी चीज को लटकाना क्या कहलाता है? सस्पेंड कहलाता है। और दूसरा अर्थ होता है to stop और delay something for a time, यानी किसी समय के लिए किसी गतिविधि को रोक देना, पोस्टपोन कर देना, क्या करता है? सस्पेंड, ठीक है। साइनो क्या होगा? एडजॉर्न होगा, प्रोरोगेट होगा, रिसेस होगा, डेफर होगा, पोस्टपोन होगा, पुट ऑफ होगा, ठीक है। जैसे SSC ने क्या किया, पोस्टपोन किया अभी पेपर को, ठीक है। तो साइनो ध्यान रखेंगे, एडजॉर्न है, प्रोरोगेट है, क्या है? प्रोरोगेट। तो इस वर्ड को आगे हम देखेंगे, प्रोरोगेट से मिलता जुलता एक वर्ड देखेंगे, प्रोपोगेट देखेंगे, और एडजॉर्न से मिलता जुलता एक वर्ड देखेंगे, सोजोर्न, ठीक है। देखिए कौन कौन, एडजॉर्न से मिलता जुलता वर्ड कौन, सोजोर्न देखेंगे, सात वाले में आपका है, और प्रोरोगेट से मिलता जुलता एक वर्ड है प्रोपोगेट, तो दोनों को ध्यान रखेंगे, ये अभी सस्पेंड को ध्यान रखें। चलिए अगला वर्ड है सस्पेंडेड। सस्पेंड का ही भीतरी है सस्पेंडेड। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है इफ समवन इज सस्पेंडेड, यदि कोई व्यक्ति को सस्पेंड कर दिया गया है काम से, from work a school E T C, they are temporarily not allowed to work, go to a school और take part in an activity because of having done something wrong. यानी किसी व्यक्ति ने कोई गलत काम किया, इसके वजह से अगर किसी को सस्पेंड कर दिया जाता है तो उसको ये अनुमति नहीं होता कि वो एक्टिविटी में भाग ले सके, ठीक है। तो ये सस्पेंडेड हो गया। चलिए डिफाइन, डिफाइन तो सामान्य सा वर्ड है, क्या परिभाषित करना, लेकिन डिफाइन स्पेल टेस्ट में आता है और वो डेफिनेशन होता है, D E F I N I T I O N, definition, तो वो ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए हम अभी बोले थे एडजॉर्न, एडजॉर्न जैसा मिलता जुलता वर्ड देखेंगे सोजोर्न। एडजॉर्न मतलब क्या था? एडजॉर्न का मतलब था सस्पेंड कर देना, पोस्टपोन कर देना, प्रोरोगेट कर देना, ठीक है। अभी हम देखेंगे सोजोर्न। सोजोर्न का मतलब होता है a short stay at a place that is not your own home, यानी कि किसी स्थान पर छोटे समय के लिए रुकना क्या कहलाता है? सोजोर्न कहलाता है। साइनो क्या होता है? स्टे या स्टॉप, ठीक है। और अभी हम प्रोरोगेट देखे थे जो कि साइनो था किसका? एडजॉर्न का, सस्पेंड का, पोस्टपोन का। तो आप देखेंगे प्रोपोगेट। प्रोपोगेट का मतलब दो अर्थ होते हैं। पहले है देखिए क्या, to spread opinions, lies और belief among a lot of people, यानी कि कई सारे लोगों में अपने विचारों को, अपने आइडिया को फैलाना क्या कहलाता है? प्रोपोगेट कहलाता है, ठीक है। साइनो क्या होंगे? स्प्रीड होंगे, डेसेमाइनेट होगा, कम्युनिकेट होगा, पास ऑन होगा, पुट अबाउट होगा, मतलब प्रसारित करना, ठीक है। और दूसरा होता है प्रोपोगेट का मतलब to produce a new plant using a parent plant, यानी कि जो पेरेंट प्लांट होता है, मेन प्लांट होता है, उससे एक नया पौधा उत्पन्न करना, वो भी प्रोपोगेट कहलाता है। तब साइनो क्या होगा? ब्रीड होगा, कल्टीवेट होगा, जनरेट होगा, ग्रो होगा और प्रोक्रिएट होगा। तो ये प्रोक्रिएट को भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। हम पहले देखें क्या, प्रोरोगेट देखें। प्रोरोगेट का मतलब क्या था? पोस्टपोन था। और उसी वाले साइनो में हम देखें एडजॉर्न देखें, ठीक है। और अब हम देख रहे थे कौन सा वर्ड? प्रोपोगेट। प्रोपोगेट का मतलब क्या हो गया? एक तो प्रसारित करना हो गया और दूसरा हो गया पेरेंट प्लांट से एक नया प्लांट बनाना, वो भी प्रोपोगेट कहलाता है, ठीक है। चलिए अभी हम डिसेमाइनेट देखें तो डिसेमाइनेट जैसा एक वर्ड और होता है डेसिकेट, ठीक है। डेसिकेट का मतलब होता है remove the moisture from something cause to become completely dry, यानी किसी चीज से पूरी नमी को सोख लेना और उसको क्या कर देना, उसे सूखा बना देना, क्या कहलाता है? डेसिकेट कहलाता है। साइनो क्या होगा? डिहाइड्रेट होगा, ड्राइड होगा, ठीक है। अब आ, किसी चीज को हड्डियों जैसा मजबूत बना देना क्या कहलाता है? ओसीफाई कहलाता है। उसको बोलते हैं हम ओसीफाई। किसी चीज को हड्डियों जैसा मजबूत बना देना क्या कहलाता है? ओसीफाई कहलाता है। चलिए अगला वर्ड देखते हैं दस में। दस में है ग्लांस वर्ब है। इसका मतलब होता है to look quickly at somebody something, यानी किसी चीज, आ, किसी की ओर या किसी चीज की ओर एक झलक देखना, तेजी से देखना, क्या कहलाता है? ग्लांस कहलाता है। सामने हो जाएगा पिक होगा, पिप होगा, ग्लिम्स होगा। चलिए इसके बाद ग्यारह में था डिस्टिंग्विश। डिस्टिंग्विश का मतलब होता है भिन्न, भिन्नता देखना, डिफ्रेंशिएट करना, to recognise the difference between two things और पीपल, समान सा वर्ड है। अगला वर्ड है ऑब्जर्व, ये भी समान सा वर्ड है। ऑब्जर्व का मतलब होता है निरीक्षण करना। देखिए लेकिन, लेकिन क्या है, चूंकि वो सिग्निफिकेंट है, विशेष है, चूंकि वो सिग्निफिकेंट है, ऐसा मान के किसी चीज को नोटिस करना क्या कहलाता है? ऑब्जर्व कहलाता है। साइनो देखिए क्या होगा, साइनो इसमें देखेंगे तो साइन होगा आपको notice, see, note, perceive, discern. अच्छा वर्ड है डिसर्न, को ध्यान रखेंगे। Discern, spot, detect, discover, behold, समझ गए होंगे। अगला है इंट्यूशन। इंट्यूशन का मतलब होता है the feeling और understanding that makes you believe और know that something is true without being able to explain why. जैसे हमको बोलते हैं ना कि हमरा पता तो नहीं लग रहा है बट लग रहा है कि ये सही है, अब ये लग क्यों रहा है? क्योंकि आपका क्या कर रहा है, इंट्यूशन कह रहा है, आप उसको एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे, लेकिन आपको ये आपकी सहज बुद्धि कह रही है कि यही सही है, ऐसा होना चाहिए, तो ये इंट्यूशन होता है, ठीक है। इसको साइनो बोलते हैं सिक्स सेंस और इंस्टिंक्ट बोलते हैं। हिंदी देखिए लिखा हुआ है सहज बुद्धि या अंतर्ज्ञान, सहज बुद्धि या अंतर्ज्ञान। देखिए एग्जाम्पल इसमें लिया गया है, she knew by intuition that, sorry, she knew by intuition about his illness although he never mention it. चूंकि वो व्यक्ति उसके बारे में, इलनेस के बारे में नहीं कहा, लेकिन फिर भी वह, फिर भी वह उसके बीमारी के बारे में समझ गई थी, जान गई थी, ठीक है। तो ये इंट्यूशन हो गया। इसके बाद है कंपल्सन। कंपल्सन नाउन है, मतलब होता है द एक्शन और स्टेट ऑफ फोर्सिंग और being force to do something, यानी बाध्यता, किसी काम करने की बाध्यता, तो क्या, क्या बोलते हैं, कंपल्सन बोलते हैं। साइन होगा, ऑब्लिगेशन होगा, कॉन्स्टेंट होगा, कोअर्शन होगा, ड्यूरेस। ड्यूरस जो वर्ड है बहुत अच्छा वर्ड है, इसको ध्यान रखेंगे, ड्यूरेस, ठीक है। आगे था पैशन, मतलब होगा जुनून, a very powerful feeling for example of sexual attraction, love, hate, anger और अदर इमोशन, यानी किसी भी इमोशन के लिए जो पैशन होता है, जुनून है, उसी लिए ये पैशन है। हिंदी अर्थ हो गया जुनून। इसके बाद था आगे डिनाउंस, रिनाउंस और अनाउंस, आप पहले भी कर कई दफ़ा किए हुए हैं, लेकिन अभी फिर से हम देखते हैं। पहला डिनाउंस, डिनाउंस का मतलब होता है निंदा करना। साइन होगा condemn, criticise, censure, castigate, decry, revile, vilify, यानी तीव्र निंदा करना, ठीक है। और रिनाउंस का मतलब क्या होता है, त्याग करना। साइनो क्या क्या हो जाएगा, और खासकर क्या, किसी पद को त्याग करना, वो रिनाउंस होता है। साइन होगा abdicate, abnegate, cede, relinquish, step aside, और स्टेप असाइड के साथ में प्रीपोजिशन और क्या होता है, फ्रॉम होता है। आगे क्या, अब्ज्योर है, फोर्सवेयर है, फोरशेक है, डिसअबॉव है, गिव अप है। अब ध्यान रखेंगे अब्ज्योर के साथ में एक दो वर्ड आपको करवाए गए थे, वो आप लिखेंगे। एक तो वर्ड आपको, ठीक है, देखते हैं कमेंट बॉक्स में आप लिखिएगा। एब्ज्योर से मिलता जुलता वर्ड, एक दो वर्ड थे एब्ज्योर से मिलता जुलता वर्ड, वो आपको लिखने हैं, जो कि पहले आपको करवाया गया था, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अनाउंस। अनाउंस का मतलब होता है to make something known publicly and officially, यानी कि घोषणा करना, सभी को बताना, ठीक है। तो ये अनाउंस होगा। साइन होगा declare, state, enunciate, broadcast, proclaim या प्रोमलगेट, ठीक है। चलिए इसका बाद है एलिमिनेट। एलिमिनेट का मतलब होता है खत्म करना, to remove somebody something that is not wanted और नीडेड, चूंकि जरूरत नहीं है इसलिए खत्म कर देना, वो क्या कहलाता है, एलिमिनेट कहलाता है। साइन होगा remove, get rid of, abolish, do away with या वैनिश। एक शुरुआत में ऊपर देखे थे हम डिस्कार्ड, लगभग मिलता जुलता वर्ड है ये एलिमिनेट क्या। चलिए इसके बाद फैबल। फैबल नाउन है, इसका मतलब होता है short story that teaches a lesson और moral and that often has animals as the main character, यानी कि जानवरों पे आधारित कथा जिससे हमें नैतिक शिक्षा मिलती है उसको क्या बोलते हैं? फैबल बोलते हैं। जैसे पंच पंचतंत्र की कथाएँ होती है वो क्या है? फैबल है। साइनो क्या क्या होगा? पैरेबल होगा, एलोगरी होगा, एपोलोग होगा, ठीक है, पैरेबल, एलोगरी, एपोलोग, नीति कथा। इसके बाद आगे देखेंगे पैरोडी। पैरोडी देखेंगे तो इसके साथ प्रोडिजी देखेंगे और प्रोडिगल भी देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले पैरोडी देखते हैं। पैरोडी का मतलब होता है piece of writing, a speech और music that copies the style of somebody something in a funny way, यानी कि किसी तरह से किसी अन्य की कॉपी करना, लेकिन कैसे, किस वे में, ह्यूमरस वे में, फनी वे में, क्या कहलाता है? पैरोडी बोलते हैं, ठीक है। किसी की हास्यजनक नकल उतारना पैरोडी होता है, ठीक है। साइन, आ, ये साइन होगा इसका, सैटायर होगा, बर्लेस्क होगा, लैम्पून होगा, पैस्टिक होगा, कैरिकेचर होगा, स्किट होगा, ठीक है। अगला वर्ड देखते हैं प्रोडी, पैरोडी से मिलता जुलता वर्ड प्रोडिजी। प्रोडिजी मतलब होता है विलक्षण प्रतिभा संपन्न बालक। साइन होगा genius, mastermind, virtuoso. Virtuoso specially किसमें? तो वर्ट्यूसो स्पेशली म्यूजिक के लिए। इसके बाद प्रोडिगल। प्रोडिगल का मतलब होता है खर्चीला। साइन हो जाएगा wasteful, extravagant, spendthrift, improvident, profligate. ध्यान रखेंगे प्रोफिगल, प्रोफिलगेट को अच्छा वर्ड है, स्पेल टेस्ट में भी पूछता है और साइनो एंटो में भी आता है, तो इसको ध्यान रखेंगे। चलिए अगला वर्ड है हाइमन। हाइमन का मतलब होता है song of praise, specially a religious one. भगवान की स्तुति के लिए जो मंत्र होते हैं, मंत्रोच्चारण होते हैं, उसको क्या बोलते हैं? हाइमन बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद तो ओडे, ओ डी ई नाउन है। ओडे का मतलब होता है a poem that speak to a person और थिंग और सेलिब्रेट अ स्पेशल इवेंट, यानी किसी विशेष अवसर के लिए लिखे गई कविता को क्या बोलते हैं हम? ओडे बोलते हैं, ठीक है। आगे बढ़ता स्लजिश, एडजेक्टिव है, मतलब क्या होता है? सुस्ती, आक्रमण्यता। एग्जैक्ट हिंदी क्या? आक्रमण्यता। मूविंग और working more slowly seems lazy, हद से धीमा काम करना क्या कहलाता है? स्लजिश कहते हैं। अगर कोई व्यक्ति हद से धीमा काम कर रहा है तो उसको क्या बोलेंगे हम? स्लजिश बोलेंगे। ये एडजेक्टिव है। साइन होगा quit, sorry quiet, stagnant, inactive. अब यहीं पे क्वाइट के साथ में आ, इससे मिलता जुलता दो तीन वर्ड हैं वो आप लिखेंगे। एक तो आपका आ, बिल्कुल वाला है क्वाइट, एक क्विट है जो कि छोड़ने वाला है, तो लिखेंगे आप, ठीक है। चलिए अगला था सेडेंटरी। सेडेंटरी का मतलब होता है involving a lot of sitting down, यानी कि स्थित रूप से बैठे रहना, ठीक है, वो कहलाता है सेडेंटरी, सक्रिय नहीं। इसके बाद में दो तीन इडियम है, एक है हॉब्सन चॉइस है, एक है विलो द विस्प है, और तीसरा है to add fuel to the fire. पहले देखते हैं हॉब्सन चॉइस। हॉब्सन चॉइस का मतलब होता है वास्तव में कोई विकल्प का ना होना, an apparently free choice where there is no real alternative, ठीक है। यस मने यस भी, नो मने भी यस भी।
इसके बाद था will o' the wisp. Will o' the wisp का मतलब था भ्रामक उम्मीद। फिर था to add fuel to the fire, स्थिति को बद से बदतर कर देना, खराब कर देना। इसके बाद था कॉमेमोरेट। कॉमेमोरेट का मतलब होता है स्मरण उत्सव मनाना, यानी किसी को याद करना और सेलिब्रेट करना, वो कहलाता है कॉमेमोरेट। स्पेल टेस्ट में ही आता है वर्ड, ध्यान रखेंगे। Recall and show respect for somebody और समथिंग, ठीक है। इसके बाद है डेफिशिएंसी। डेफिशिएंसी का मतलब होता है कमी, a state of not having और not having enough of something that is needed, यानी जिस चीज़ की ज़रूरत है उसके पर्याप्त मात्रा में ना होना क्या कहलाता है, डिफिशियंसी कहलाता है, ठीक है। साइन होगा insufficiency, lack, shortage, dearth, inadequacy, deficit, shortfall, ठीक है, समझ गए, हैंग, कमी। इसको होता है हैंगर और hanger, H A N G A R और H A N G E R. देखिए ये सेट में भी आपको गलत दिया हुआ था, दोनों जगह जी ई आर ही दे दिया था, लेकिन एक जगह होना चाहिए था क्या, जी ए आर। चलिए देखते हैं क्या है। पहला H A N G A R होगा तो मतलब होगा अब build big building where planes are kept, यानी बड़ा सा बिल्डिंग जहाँ पे क्या रखा जाता है, विमान को रखा जाता है, उसको हैंगर बोलते हैं, ठीक है। और एक हैंगर है H A N G E R, सामान्यतः जिस पे किसी चीज़ को टांगने के लिए यूज करते हैं वो हैंगर, कपड़ा सब टांगने के लिए जो यूज करते हैं ना घर में, वो हैंगर होता है, ठीक है। इसके बाद हार हार्बिंगर। हार्बिंगर का मतलब होता है person और thing that shows that something is going to happen soon, यानी कि ये आ, ऐसा कुछ शो करना, बताना कि कुछ चीज़ होने जा रही है, अब तो उसको क्या बोलेंगे, हार्बिंगर। हिंदी में बोलते हैं इसको अग्रदूत। साइनो होगा हेराल्ड होगा, पोर्टेंट होगा, ओमिन होगा, प्रिल्यूड होगा, इंडिकेशन होगा। अब जैसे ही प्रिल्यूड आता है तो एक वर्ड आपको ध्यान रखना है, प्रिक्लूड। ये पहले भी करवाया गया वर्ड प्रिल्यूड है, इससे पहले भी करवाया गया प्रिक्लूड। प्रिक्लूड का मतलब होता है किसी गतिविधि को क्या करना, रोक देना। प्रिक्लूड का मतलब होता है किसी भी गतिविधि को रोक देना, तो वो प्रिक्लूड कहलाता है। देखिए एक्सप्लेनेशन क्या लिखता है, to prevent something from happening और समबडी फ्रॉम डूइंग समथिंग, यानी किसी को रोकना या कोई चीज़ हो रहा हो उसे रोकना। आ, दूसरा क्या लिख रहा है, टू मेक समथिंग इम्पॉसिबल, असंभव बना देना। देखिए एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं। एग्जाम्पल में क्या है, एग्जाम्पल में लिख रहा है आपको lack of time precludes any further discussion, यानी समय की कमी किसी अन्य डिस्कशन को क्या करता है, असंभव बनाता है, तो ये रोकता है, असंभव बनाता है, तो ये प्रिक्लूड हो गया। इसके बाद होस्टाइल। होस्टाइल का मतलब होता है उग्र, having very strong feeling against somebody something, यानी किसी चीज किसी अन्य के प्रति काफ़ी प्रबल भावना होना, वो भी कैसा, विरोध वाला, तो होस्टाइल कहलाता है। साइन होगा एंटागोनिस्टिक, पग्नेशियस, कन्फ्रेंशियल, व्यक्ति या वस्तु के प्रति अत्यंत उग्र भावना वाला, ठीक है। इसके बाद है कैटास्ट्रोफिक, एडजेक्टिव है। कैटास्ट्रोफिक का मतलब होता है causing sudden and very great harm और डिस्ट्रक्शन, प्रलयकारी।
साइनो देखिए डिस्ट्रक्टिव है, फैटल है, कैटाक्लिज्म है, डिजास्ट्रस है, क्लैमिशियस है, डिवास्टेटिंग है। क्लैम्सियस, डिजास्ट्रस और डिवास्टेटिंग तीनों को ध्यान रखें कि अच्छा वर्ड है। इसके बाद है डेलिकेट। डेलिकेट का मतलब होता है जो आसानी से जिसे डैमेज किया जा सके या टूट सके, तो वो डेलिकेट होता है। उसके बाद है डेफिनिट, स्पेल टेस्ट में पूछता है तो D E F I N I T E, definite का मतलब fixed and unlikely to change, जो कि निश्चित है, सर्टेन है, तो ये डेफिनिट है। ये इतने वर्ड थे आपको आ, सेट के। होप अच्छा लगा होगा। देखिए कोशिश करते हैं बोर्ड वाला भी सिस्टम कर लिया जाए तो थोड़ा सा आपको और इंटरेक्टिव वीडियो लगेगा तो सही लगेगा। अभी तो लगता होगा कि बस कहीं से छाप दिए हैं और ये कर दिए, बट इसके लिए समय लगता है यार। आप जब अपने से किसी भी सेट का करने बैठे ना आ, तो करते करते आप दस वर्ड लिखिएगा और ख़त्म हो जाएगा, मिलेगा ही नहीं सेट में वर्ड। तो आपको ऐसे है तो वीडियो का फ़ायदा उठाइए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में शेयर कीजिए और SPEED PATHSALA से जुड़िए, क्योंकि अभी तक जितने भी पेपर देखा है उनका रिस्पॉन्स बहुत अच्छा है। पहले जो छत्तीस सैंतीस नंबर लेके आते थे, अब स्थिति है अब सेटों में वो पचासी छियासी नंबर लेके आ रहे हैं। तो इतना ज़्यादा इंप्रूवमेंट, वो भी कितने पाँच से छः मंथ में जो कंटिन्यू रहे उनका। तो आप भी जुड़िए, अभी आगे वाले पेपर आने वाले हैं, उनमें फ़ायदा होगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। और ध्यान रखेंगे जो जो वर्ड के लिए बोला गया है उसको कमेंट सेक्शन में आप लिखेंगे, वीडियो को शेयर कर देंगे एक बार।